Hello friends, welcome to Riya cooking classes. My name is Rohini. Friends, आज मैं आपके लिए एक डिफरेंट ऑनलाइन क्लास लेके आई हूँ, बेकरी स्टाइल खारी का क्लास। ये जो आपको सारे प्रोडक्ट्स दिख रहे हैं वो मैंने एक ही क्लास में कवर किए हैं। ये जो मेरा ऑनलाइन क्लास है वो face to face नहीं है। इसके मैं आपको पाँच दिन के लिए वीडियो प्रोवाइड करूँगी और नोट्स भी प्रोवाइड करूँगी। आपको जब टाइम मिलेगा आप वो वीडियो देख सकते हो। वीडियो देख के आप रेसिपी बना भी सकते हो और सीख सकते हो। जनरली क्या होता है, हम बाहर जाते हैं, ये क्लास एक दिन का पूरा रहता है, हम उधर जाते हैं, पूरा दिन रुकते हैं, वहाँ हम एक ही बार वो रेसिपी बना के दिखाते हैं, हम देख के आते हैं। घर में आने के बाद हम तुरंत तो वो रेसिपी नहीं बनाते हैं, दो चार दिन बाद हम सामान लेके आते हैं और वो रेसिपी ट्राई करते हैं। तब तक क्या होता है, जो उसके जो मेन कुछ बातें रहती है वो दिमाग से चली जाती है। ये क्लास में वैसे नहीं है, आप वो Videos देख के आप तुरंत रेसिपी बना सकते हो, ट्राई कर सकते हो। और ये रेसिपीज़ का डिटेल नोट्स भी मैं आपको देती हूँ, वो देख के भी आप ये रेसिपीज़ इजी ट्राई कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ ये क्लास में मैंने कौन कौन से खारीज कवर किए हैं। यह है प्लेन खारी, आप इसका टेक्सचर देख सकते हो और लेयर्स भी देख सकते हो। इसके लेयर्स कितने मस्त खुल गए हैं और ये बहुत क्रिस्पी भी है। ये है मसाला खारी, इसका भी आप टेक्सचर देख सकते हो, एकदम मस्त टेक्सचर आया है इसे और इसे एक मसाले का टच दिया है। यह है जीरा खारी, ये भी एकदम मस्त टेस्टी और बहुत क्रिस्पी है। यह है पालक खारी, ये खारी को एक हेल्दी वर्जन देने की कोशिश किया है इसमें और फ्रेश पालक का यूज़ करके ये खारी बनाई है और इसे ट्विस्टेड में भी बनाया है, आप देख सकते हो। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। नेक्स्ट है होल व्हीट खारी। होल व्हीट खारी देखिए, ये भी बहुत टेस्टी और क्रिस्पी है। मार्केट में जो होल व्हीट खारी मिलती है उसके लेयर्स खुल के आपको दिखेंगे, लेकिन मार्केट में जो होल व्हीट खारी मिलती है उसमें सेवेंटी परसेंट मैदा यूज़ किया जाता है और थर्टी परसेंट गेहूं का आटा यूज़ किया जाता है। लेकिन ये मैंने पूरा हंड्रेड परसेंट गेहूं का आटा यूज़ करके इन्हें बनाया है, इसलिए ये थोड़ी सी डेंस है, लेकिन खाने में ये बहुत क्रिस्पी और टेस्टी है। मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ।
आप देख सकते हो ये एकदम खस्ता और क्रिस्पी है। नेक्स्ट है पामेर। पामेर आप बेकरी से खरीदते होगे, वो थोड़ा सा बड़ा रहता है। ये मैंने छोटे छोटे ऐसे साइज़ में बनाया है और पामेर को मैंने एक हटके फ्लेवर दिया है। दालचीनी और ब्राउन शुगर यूज़ करके इसे मस्त एक हटके फ्लेवर दिया है। नेक्स्ट है Stuff kari. ये खारी के अंदर पनीर का स्टफिंग डाला हुआ है। यही सेम खारी में आप अलग अलग फिलिंग डाल के इसे बना सकते हो। ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। नेक्स्ट है आलू पैटीज। मैं आपको दिखाती हूँ, ये तो सबको पता ही है आलू पैटीज। आप इसके लेयर्स देख सकते हो। इसके अंदर आलू की सब्जी का स्टफिंग किया है। मार्केट में जो Alu puff मिलते हैं ना, उसमें जो सब्जी रहती है उसमें प्रिजर्वेटिव डाला जाता है, तो वो पाँच छः दिन के रहते हैं। ये हम इंस्टेंटली घर में बना सकते हैं। इसका सारा टेक्निक और ट्रिक्स मैंने क्लास में सिखाया है। नेक्स्ट है Croissant, बच्चों का ऑल टाइम फेवरेट Croissant. इसके अंदर मैंने डार्क चॉकलेट का फिलिंग डाला हुआ है। ये भी हम इजी बना सकते हैं अपने बच्चों के लिए, घर वालों के लिए। नेक्स्ट है Cream roll. Cream roll तो सबको पता ही है, एकदम मस्त बने हैं। आप इनका टेक्सचर देख सकते हो। और इसके अंदर मैंने ये ऑरेंज का फिलिंग डाला है। आप आपकी पसंद से कोई भी फिलिंग इसमें डाल सकते हो। और लास्ट है कॉम्प्लीमेंट्री पिज़्ज़ा पफ। ये भी मैंने क्लास में सिखाया है और ये टेस्ट में बहुत यम्मी है।
फ्रेंड्स, मेरे ये खारी के ऑनलाइन क्लास की फीस है ओनली फाइव हंड्रेड रुपीज। आपको अगर ये क्लास करना है या इसके बारे में कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप नीचे दिए गए नंबर पे मुझे कॉल कर सकते हो या वॉइस मैसेज करके पूछ सकते हो। मेरे और भी ऑनलाइन क्लासेस है, उनकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। फ्रेंड्स, ऐसे ही अलग अलग ऑनलाइन क्लासेस और रेसिपीज मैं आपके लिए लेके आऊंगी, तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। Thank you.